मध्यप्रदेश के सिद्ध शेत्र बावन गजाजी में वराजमान मुनिश्री दुरलप सागर्जी महाराज इवं मुनिश्री संधान सागर्जी महाराज का पावन सानेत्य भक्तों को मिल रहा है मुनिश्री ने प्रवचनों में भक्तों को जीवन जीने के मूल सिध्धान्तों के बारे में समझाया मुनिश्री संधान सागर्ची महराज मध्यप्रदेश 52 गजस्थित श्री दिगंबर चैन मंदिर में चातुरमास के लिए विराजमान है जहां नित्यमहा हो रही मंगल देशना में मुनिश्री ने जीवन जीने के चार मूल सिध्धान्तों के बारे में बताया चिंता मट करो चिंतन करो तब ही हम अपने जीवन में तनाव से बच सकते हैं वार बाते याद रखना है आज के दिन अपन को हालांकि बाते तो वही वही है सबसे पहले तनाव कैसे हो दूर हो हम अंगेजी मीडियम बाले हैं आप लोग अंगेजी माध्यम बोलते हो आप लोग सब उसी से पड़े वे हैं तो अपने एटिटूड को ठीट करो अपने एटिटूड को बदले लाट कोशिष की जमाने को बदल डालू जमाना नहीं बदला तो खुट को ही बदल डाला दसलक्षन पर्व में व्रत लेने वाले भक्तों के बारे में मुनिश्री संधान सागर्शी महराज ने कहा कि अपने जीवन में छोटे छोटे नियम इस बार का परिशन पर्व कैसे मनाना है बले ही हम छोटे छोटे नियम ले लेकिन उन नियमों के आधार पे अपने जीवन को हमेशा कहता हूं मै गुटनों के बल चलते चलते पावं खड़े हो जाते हैं और छोटे छोटे नियमी एक दिन बहुत बड़े हो जाते हैं छोटे छोटे नियमी एक दिन बहुत बड़े हो जाते हैं इसलिए उन नियमों को प्रमान सागर्शी महराज कहते हैं नियम छोटा और बड़ा नहीं होता नियम से जुड़ी हुई स्रद्धा छोटी और बड़ी होती है